असलाम अलेकुम आज मैं आप लोगों के बना रहे हूं खीमे की रेसिपी जो कि काफी इसी तरीके से मैंने बनाया है तो चली शुरू करते हैं तो यहां पर मैंने को कर लिया है उसमें मैं एक चमश ऑईल डाल दूगी ऑईल जैसे ही गरम हो जाता है तो मैं इसमें अखा गरम मासाला डाल तो मैंने सबसे पली है अप 1 डालाजीन Nandajim काफी और खोड़ा से अब दाल दूंगी यही मैंने दो गरम दालाजिका है आप झाहे तो और भी कर सकते हैं जैसे कि खील्वाय है काली मिर्च जो भी है नम ढौना है यहां पर विए सिसे दूने मिंगे कड़े तैस Tay जबावन नहीं करना है जैदा ब्राउन नहीं देना है तो जैसे ही ए ब हमारा प्याज अर्प करांग हो जाता है तो उसके बाद मैं उसमें एड करोंगे कीमा यहां पर मैंने पाउ किलो किमा लिया तहीं यानि कि 250 ग्राम कीमा तो इसको में नची से वाश करके उसका सारा पाने ड्रेंड कर दिया है और उसमें एड कर दिया है तो अब मैं इस तीमे को थोड़ा गला में स्टोड़ी कम कर देनी इस तोड़ी तर डीम से फaste दनिये का पेस्ट डाल दिया है एक टेबल स्पून में नमक डाल दिया है और इन सब चीजों को में अची तरीके से मिक्स करूँ ताकि यह जो सारे मसाले हैं वो कीमे को कोट हो जाए हमारा कीमा बहुत ही टेस्टी बन ज़़ा तो यह सब हो डालने के बार में डालूगी इसमे अब इसमें मैं डालूगी आलू तो आलू मैंने यहां पर दो आलू यह थे जिसे क्यूब्स में कट कर लिया है ठोड़े बड़े क्यूब्स में कट कर लिया है और यह आलू को भी मैं मसालों में सारे कोट कर लूगी मिक्स करके तो आप चाहे तो आलू डाल सकते हैं लेकिन मैंने डाल दिया है यह भी ऑप्शनल है और लो डालने के बाद मैं थोड़ा सा पानी डाल दूगी ज्यादा पानी नहीं डाना है क्योंकि कीमे का पानी अल्रेडी निकलता है इसलिए मैं इसमें सिर्फ थोटा सा पाणी ढाल। दूँगी पानी जैसे डालने के बाद, अब मैं इसमें सिर्फ लास्ट इंग्रिडियन्ट बच्ची हैं, जो है कसूरी में थी, इसे भी में ढाल। दूँगी। मैंने यह पूरी रेसिपी पूरी जो अपने घर पे अबिलेबल रहती है उसी इंग्रीडियंट्स के साथ में बनाए है मैंने तो उमीद कर थे आपको यह मेरी रेसिपी इजी लगेगी तो यह सब मिक्स करने के बाद अब हम कुकर के लीड को बन कर देंगे और उसे दो विसल के बाद हमारा खीमा रेडी हो चुका है आप देख सकते हैं मैंने उसे कुकर के निकाल के मैंने उसे एक पैन में रख दिया तो कितनी अच्छी तरीके से तरी भी उसकी निकल आई है तेल भी अच्छा सब्टेट हो चुका है आप देख सकते हैं थैंक्यू कर दो कर दो